आज का हमारा टुटोरियल है creative text reveal motion graphics after effects के अंदर सो जैसे अभी आप screen के उपर देख रहे हो मेरे graphics यहाँ पर ready है सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मेरा circle यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ let's open the value is zero तो यहाँ पर सबसे पहले जैसे मेरा circle वाला stroke circle है उसके बाद मेरे पास यहाँ पर मेरा main एक line बना हुआ है जो मैंने pen tool से create किया हुआ है उसके बाद मेरे पास एक stroke line है जो मुझे help करेगा मेरे main line को reveal करने के लिए और उसके बाद मेरे पास मेरे दो text layer है यहाँ पे सबसे पहले जो मैं start करने वाला हूँ हमारे motion graphics को animate करने के लिए तो वो है हमारा circle तो पहला का मैं circle layer को select करता हूँ उसको यहाँ पर drop down करते हैं add में जाता हूँ मैं यहाँ और मैं उसके उपर apply करता हूँ train path property अब train path में जाएंगे हम लोग और zero number की frame के ऊपर यहाँ पे train path का जो end property है उसका value हम कर देंगे यहाँ पे zero और stopwatch पे key लगा देंगे ताकि हमारी timeline के अंदर end की animated की generate होगी अब यहाँ से हम 20 frame आगे जाएंगे और end की value हम apply कर देंगे 100 अब हमारी दोनों linear keys को हम select करते हैं f9 प्रेस करके उसको easy is में convert करते हैं चलते हैं graph editor के अंदर और यहाँ पे graph को हमारा यह speed graph है इसको हम कुछ इस हिसाब से edit कर देते हैं तो यह मैंने यहाँ पर कर दिया है और इस tangent को थोड़ा हम अपकी तरफ लेके चलेंगे और इसको थोड़ा पीशे की तरफ drag कर देंगे मुझे अच्छा कासा एक quick start और smooth end animation देगा graph editing नाव हम graph editor से बाहरा चुके हैं अब मुझे क्या चाहिए है कि जब यह circle almost प यह दोनों layer के अंदर again फिर से हम apply करने वाले हैं trim path property तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ add में जा रहा हूँ मैं यहाँ पे भी trim path apply कर रहा हूं और यहाँ पे मैं start और end के उपर key apply कर देता हूं same चीज इसी को हम copy करते हैं यहां से और हमारी stroke line layer के उपर भी इसको control भी करके paste कर देते अब दोनों layer को select करते हैं अब यहां पर मुझे क्या चाहिए इस frame के उपर मुझे end और start का value दोनों में same देना है तो end का value मेरा रहेगा 50 और start का value मेरा 50 रहेगा दोनों layer के लिए ठीक है तो मैंने यहां पर apply कर दिया है values अब मुझे क्या करना है यहां से page down page down 20 frames आगे जाना है not 20 frames पर हम जाएंगे 25 frames तो 1,2,3,4 and 5 frames टूटल 25 frames आगे चलते हैं हम लोग और यहां पर मैं क्या करूं इसका value हम करेंगे जो हमारा stroke line का value है यहां पर हम कर देंगे इसका value 0 करना है बट हां इसको हमें अलग तरीके से use करना है ठीक है तो मैंने इसको यहां पर जीरो कर देता हूं ठीक है यहां फिर आप इसको 100 करो ताकि यह पूरी तरीके से क्या होगा यहां से गायब हो जा रहा है यहां पर स्टार्टिंग में क्या था जब यह यहां पर रहता है तो कुछ भी reveal नहीं है जब यह यहां पर आएगा तो दोनों का value मतलब मेरा जो start का value है वो करना है तो अब वो क्या हो चुका है वो भी reveal हो चुका है यहां पर एक हलका सा ट्विस्ट हमें generate करना है कि यहां से गायब होने वाला है ठीक है ना sorry stroke line वाला layer और वो हमें reveal करके दे रहा है हमारा main line वाला layer तो उसके लिए twist हमें generate करना पड़ेगा तो वो कैसे करेंगे तो उ यहां से मैं page up करके जा रहा हूँ और इस line को हम क्या करेंगे यहां पर apply कर दे shift करते हैं हम लोग यहां पर so let's make it shift over here तो हमने यहां पर इसको shift कर दिया है वापस इस number की frame के ऊपर आएंगे तो भाई यह क्या हो चुका है अब यहां पर दोनों के दोनों यह reveal थे 100% दोनों reveal थे बट मुझे values change करना है तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ stroke line layer जो है हमारा उसके start की value में यहां पर 100 कर दाता हूँ तो यह यहां पर क्या हो जाएगा पूरा का पूरा जनरेट करते हैं और उसके layer के उपर यूपर प्रेस करके उसके animated property रिवील करते हैं और यहां पर हम start का जो last वाला की है उसको delete करेंगे और यहां पर हम change क्या करेंगे end का value हम यहां पर 0 apply कर देंगे तो यह keys यहां पर animate हो चुकिए अब क्या करना है कि जो हमारा main line वाला layer है उसकी जो animated keys है ट्रीम पाप यह उसको select करेंगे linear keys को f9 प्रेस करके हम easy is में convert करते हैं चलते हैं अब इम graph editor में but one by one करेंगे हम लोग तो सबसे पहले में start वाला key यहां पर select करता हूं property select करते हैं चलते हैं graph editor के अंदर और यहां पर मैं graph को कुछ इसाब से edit करता हूं और इस vertex को हम थोड़ा drag करके यहां पर नीचे लेके आएंगे almost like over here और tangent को थोड़ा shift कर देंगे हम इस हिसाब से चलते हैं बाहर वापस अब मैं end वाली property को यहां पर select करता हूं चलते हैं वापस graph editor के अंदर और similar kind of graph हमें क्या करना है यहां पर edit करना है तो इसको भी मैं यहां पर 100 पर shift कर रहा हूं और tangent को हम हलका सा कुछ ऐसे shift कर देगे तो यह हो चुका है अब मुझे करना क्या है इनकी properties को animate करना है सबसे पहले तो हम stroke line वाले दोनों layers जो है stroke line 1 stroke line 2 उनको select करते हैं उनकी animated properties को select करते हैं अब individually graph को animate करना है तो सबसे पहले मैं क्या कर वहां यहां पी दोन लिए ही काम करना पड़ेगा तो मैं start or end को select करता हूं यहां पी इन दोनों layers की चलते हैं graph edit कर देखो दोनों का उल्टा-उल्टा reason हो रहा है अब एक एक करके चलते हैं end में आ जाते हैं यहां पे सबसे पहले इसको select करते हैं और इसका कुछ graph इसे आप से हम लोग क्या कर दे सेम अभी यहां का start वाला हम select करेंगे इसको भी select करके क्या करेंगे यहां पर इसको change करते है graph को and इसका भी क्या कर रहा हूं मैं यहां पर almost कुछ ले के आ रहा हूं इससाब से and let's make it little bit shift something like over here चलते हैं बाहर देखो key shift हो गई है तो इसको थोड़ा यहां पर set कर दो अब चलन करके sorry cancel करो यहां पर इसको थोड़ा हम उपर की तरफ लेकर चलते हैं यहां पर okay almost कुछ इस जगा पर हम लोग इसको shift करते हैं यहां पर good enough और मैं क्या कर सॉरी control z okay control z इसको थोड़ा निचे की तरह मतलब यहां पर मुझे shift करना था और इसको मैं थोड़ा change करता हूँ यहां पर और इस वाले graph को मैं खाली इतना ही edit करने वाला हूँ same चीज अभी stroke line 2 का end property हम select करते हैं और मैं क्या कर रहा हूँ इसको shift करना हूँ कुछ इस जगा पे अब इस वाले time simultaneously मुझे क्या करना है कि यह जो reveal हो रहा है circle उसको मुझे 3D में भी एक shape में convert करना है तो जहां से यह almost हमारा key लगा हुआ था इन दोनों का let's place the you तो यहां जहां से इनका main line का stroke reveal start हो रहा है उसी time पे हमें क्या करना है यहां पे rotation को तो दोनों layer को select करते हैं और हम क्या करते हैं यहां पर new में चलते हैं और एक null object generate करते हैं तो अब मैं क्या करता हूँ सबसे पहले null को यहां पर लेके जाते हम लोग सबसे उपर की तरफ और मुझे यहां पर क्या करना है कि rotation generate करना एक 3D illusion के लिए circle के हमारे so not exactly like that but हम यहां पर इसको रखते हैं अब मैं क्या करना जा रहा हूँ कि मेरा जो यहां पर rotation का काम है उसके लिए मैं सबसे पहले इन सारे layers को यहां पर select करता हूँ और मैं null के साथ यहां पर इसको parent कर देता हूँ तो यह यहां पर हो चुका है अब जब exactly यहां पर पहुंचा है और इसका जो मेरे main line और stroke line का reveal start होने वाला है उसी time पर मुझे क्या करना इन objects को rotate करना है तो यहां पर rotation on करते हैं हम लोग और stroke line को open करते हैं यहां पर you press करते कि जहां पर इसका animation यहां तक पहुंच रहा है उस time पर क्या हो जाना चाही इनका rotation create ह होना चाही तो मैं यहां पर value apply करता हूँ 35 का बट अभी भी कोई illusion generate नहीं हो रहा है मेरे 3D ellipse का है 3D shape का यहां पर कोई भी motion graphics हमें समझ में नहीं है तो उसके लिए मैं यहां पर क्या कर रहा हूं circle layer को open करता हूं उसके अंदर ellipse path 1 के अंदर चलते हैं और यहां पर मैं इसकी size को animate करने वाला हूं rotation के साथ साथ तो यहां पर size को key ले देंगे वो circle layer को select करके you press करते हैं और exactly जहां पर यह की था rotation खतम हो रहा है वहीं पर मुझे क्या करना है इसका size भी यहां पर change करना है अब सोच यह है कि मैंने size को क्यों choose किया यहां पर क्योंकि अगर मैं scale से इसको छोटा करता है तो इस circle की जो हमारा ellipse है उसकी stroke के thickness में फरका था जो आपका top and bottom में ज्यादा थीक हो जाता और जो आपके y वाले side है sorry x वाले side है वहां stroke की width पतली हो जाती ठीनर हो जाती ठीके न तो उसको avoid करने के में लिए मैं यहां पर size से उसको animate कर रहा हूं अब इसको select करेंगे और इसको भी हम select कर लेते हैं यहां पर f9 press करते हम चलते हैं graph editor के अंदर और यहां पर हम क्या करते करेंगे graph को कुछ इससाब से animate कर देते हैं अब individual property के साथ सबसे पहले play कर लेते तो मैंने यहां पर size को पकड़ लिया है और इसको मैं drag down कर रहा हूं कुछ इससाब से हलका सा इसको change कर देंगे हम लोग इससाब से अब null के rotation को पकड़ते हैं यहां पर इसका भी vertex क्या करेंग और उसके बाद क्या होगा यहां से गायब होते हैं अब जैसे इनका गायब होना start होता है like they are reaching over here यहां तक यह पहुंचे हैं और उसके बाद क्या हो रही यह यहां पर गायब होने वाली है तो उसी टाइम पर मुझे क्या करना है इनका rotation और size मतलब जो हमारा null का यह rotation था वो तो यहां पर मैं अभी क्या करना हूं की दी देता हूं सबसे पहले size के उपर plus मेरा जो null है उसकी rotation के उपर भी मैंने यहां से की दे दिया अब यहां से मैं 10 frame आगे जा रहा हूं 1,2,3,4,5 frame चाहेंगे यहां से और total 15 frame आगे चलेगे वापस मैं rotation का value क्या कर रहा हूं 0 कर रह है बट हमें क्या करना है इसको गायब करना है तो यहां से मैं क्या करूंगा 1,2,3,4,5 frame वापस आता हूं और जो हमारा circle वाला layer है उसकी opacity property को हम यहां पे open करते हैं अब layer को select करके U प्रेस करते हैं और चलते हैं हम लोग यहां पे वापस 5 frame आगे की तरफ और यहां पे opacity की value ह करते हैं और यहां पे हम क्या करेंगे ग्राफ को कुछ almost इसदाब से अनिमेट कर देंगे तो हाँ यह भी यहां पे हो चुका है तो almost पहले हम यहां तक का animation हमारा देख लेते कि यह दिखता कैसा है तो null को सबसे पहले unsolo करते हैं ताकि यह composition में visible ना हो और animation प्लेए करके देखते हैं तो yeah, it's looking really amazing and beautiful, you can see that बहुत ही सुंदर और beautiful लग रहा है तो यहां पर हम क्या करेंगे दोनों text layer को unsolo कर देते हैं और उसका position और साथ में क्या करेंगे अब opacity का layer open करते हैं और दोनों पर key देदेंगे यहां सर यहां से page down page down 20 frames नहीं बट एक, दो, तीन, चार, पांच फ्रेम हम आगे चलते हैं और यहां पर क्या करेंगे वापस दोन जो shape है वह इस तरफ जा रहा है तो मेरा design वाला word यहां से आएगा और यह उपर वाला जो shape है इस तरफ जा रहा है तो इसलिए मुझे क्या करने motion को इस तरफ से यहां पर reveal करना है तो हम सबसे पहले position values change करते हैं तो design जाएगा मेरा left side के उपर almost यहां पर और मेरा position हो जाएग पर F9 प्रेस करते हैं चलते हैं हम लोग graph editor के अंदर यहां पर क्या करेंगे graph को कुछ किसी आप से edit कर देंगे so almost हमारा text reveal motion graphics animation यहां पर generate हो चुका है final output देखने से पहले guys मैं हमेशा आपके लिए नए creative ideas लेके आता हूँ जिसके लिए आपको ना ही किसी plugins की जरूरत पढ़त कि artificial intelligence बहुत सारे लोगों की job खा रहा है तो उनकी ही job खा रहा है जिनके उने creativity के लिए depend किया है templates और plugins के उपर अगर आप basic tools के थूँ जो software आपको खुद दे रहा है अगर उसके थूँ चीजे generate करते हो hundreds of ideas generate करते हो तो आप आराम से industry में survive कर पा हो गया और वही ideas मैं आपको यहां पे share करता हूं और मेरे ideas को generate करने के लिए आपको high-end PCC की भी जरूरत नहीं पड़ेगी चाहे laptop को अब मैं almost 8GB RAM के उपर tutorials बना के आपके साथ share करता हूं तो मुझे बिल्कुल भी यहां पे high-end PC की भी जरूरत नहीं पड़ती है तो I think यह आपके लिए बहुत ही useful होग बदले में खाली आपको like, subscribe, bell icon के click करना है ताकि नए आने वाले tutorials और updates के बारे में आपको notifications मिलते रहें प्लस मेरा comment box का capacity, storage capacity बहुत हाई है हर एक tutorial का, thousands of TVs में है तो आप अपने likes, dislikes को words में share कर सकते हो comment box के अंदर जो मुझे inspire भी करेगा या मुझे चीजे सुदारने में help भी करेगा So do that guys, तो देखते हैं अब हमारा final output हमें कैसा दिखता है, animation जो है हमारा text reveal motion graphics animation जिसको हमने creative way पर generate के So now you can see that it's looking really amazing and beautiful, so I hope आपको मजाया होगा, so again do like, subscribe, click on bell icon, मिलते हैं next time, good bye